क्या Bihar में सब कुछ ठीक है? हम ये बता रहे हैं कि Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar आज सुभाष चंद्र बोस की जयंती के समय वहाँ पर Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव भी थे, लेकिन उनसे बातचीत नहीं हुआ। राज्यपाल भी, Bihar के राज्यपाल भी वहाँ पर मौजूद थे, उनसे हंसी ठिठोली बातचीत भी की है। और ठीक उसके बाद Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar राजभवन पहुँचे। राजभवन पहुँचने का देखिए नज़ारा क्या है। यहाँ पर जैसे ही पता चला कि मीडिया को कि Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar पहुँच गए हैं और जिस तरीके से जो आज सुभाष चंद्र बोस की जयंती समारोह में Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव हों या पिछले एक महीना से जो Bihar की घटनाक्रम जो देखी जा रही है कि Bihar में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है, खरमास के बाद सरकार बदल सकती है, उसको लेके कयासें लगाई जा रही थी। लेकिन Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar इसी बीच Bihar के राज्यपाल <clears throat> राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मिलने के लिए राजभवन पहुंचे हैं और फिलहाल अभी पिछले 10 मिनट से उनकी मुलाकातें चल रही है। लेकिन अभी ये कुछ कहना जल्दबाजी होगा कि Bihar में सत्ता परिवर्तन होगा या नहीं होगा, ये जल्दबाजी होगी। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि जो <clears throat> पिछले जो एक महीना से जो कयास लगाई जा रही थी कि खरमास के बाद Bihar में कुछ बदलने वाला है, तो ये हो भी सकता है या न भी हो सकता है। ये Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar कुछ भी बयान देंगे उसके बाद ही पता चलेगा। लेकिन जो सूत्र बता रहे हैं कि आज Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar Bihar में राज्यपाल से मुलाकात करने के लिए बातचीत किए थे और उन्होंने एक टाइम दिया था कि राजकीय समारोह के बाद nitish kumar और राज्यपाल की मुलाकात राजभवन में होगी। उसके लिए nitish kumar यहाँ पर पहुँचे हैं और फिलहाल लगभग पिछले 10 मिनट से यहाँ पर मुलाकातें हो रही हैं और ये कयासें लगाई जा रही है कि क्या Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar अब क्या कर सकते हैं। लेकिन जो Bihar की राजनीतिक है, जो पिछले एक महीना से जो घटनाक्रम घट रहा है, लेकिन इसी बीच हम लालू प्रसाद यादव हों या तेजस्वी प्रसाद यादव हों, उसके बीच जाते हैं एक अन्य मार्ग मंत्रालय भी तीन लोगों का, जो तीन मंत्री हैं उन लोगों का मंत्रालय भी बदलता है। उसके बाद ये कयासें लगाई जा रही है कि Bihar में सरकार में सब कुछ ठीक ठाक है। लेकिन उसके बाद दो दिन जैसे ही बीता कि आज सुबह सुबह Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar राजभवन पहुंचे हैं और राजभवन पहुंच के राज्यपाल से मुलाकात कर रहे हैं। लेकिन ये कयासें लगाई जा रही थी है कि Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar अब क्या कुछ करने वाले हैं। लेकिन जैसे ही Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar राज्यपाल से मिलकर मुलाकात करके बाहर निकलेंगे तो क्या रिएक्शन देते हैं इसकी बाद में बात करेंगे। लेकिन अभी जो ये कयासें लगाई जा रही है कि Bihar में कुछ भी हो सकता है, तो ये कहना संभव भी हो सकता है कि कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar हैं, जो हमें पता चल रहा है कि यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की नियुक्ति को लेके वो राज्यपाल से मुलाकात करने के लिए गए हुए हैं। फिलहाल मुख्यमंत्री निकलते हैं तो उनसे मीडिया बातचीत करेंगे कि क्या कुछ था, क्या करने के लिए गए हुए थे बातचीत करने के लिए। लेकिन आज Bihar के मुख्यमंत्री से सुभाष चंद्र बोस की जयंती के समारोह में भी हम लोगों ने प्रयास किया कि सर आके कुछ बयान दीजिए, तो मुख्यमंत्री ने हाथ हिलाते हुए निकल गया था। लेकिन उसके बीच ठीक राजभवन पहुंच के वो मुलाकात कर रहे हैं राज्यपाल से और कयासें भी लगाई जा रही है कि Bihar में बदलाव होगा, लेकिन बदलाव संभव नहीं है क्योंकि Bihar के मुख्यमंत्री वाइस चांसलर की नियुक्ति को लेके यहाँ पर पहुँचे हैं। आलोक कुमार, darsh news, पटना।